आज मैं कुकर में वेजिटेबल पुलाव बना रही हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है, एकदम खिला खिला और एक एक दाना अलग अलग है, एक एक चावल जो है अलग अलग है और एक भी चावल नहीं टूटा है। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से कुकर में वेजिटेबल पुलाव बना पाएंगे। नमस्कार, Bhumi's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। यहाँ इंग्रेडिएंट्स लिस्ट दे दिया है, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बासमती चावल को 20 से 25 मिनट के लिए भिगोने के लिए रख दी थी। तो ऐसे बोल में मैंने एक बोल चावल लिया है, अच्छे से 2-3 पानी में धोने के बाद इसको भिगोने के लिए रख देंगे। और यहाँ पे मैंने एक कुकर को गर्म करने के लिए रख दी है। इसमें एक चम्मच मैं घी डालूंगी और एक चम्मच रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल या फिर सोयाबीन ऑयल इसमें डाल सकते हैं। तो अभी जो है काजू को हम 8 से 10 काजू को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे और इसको बाहर निकाल लेंगे। तो रोस्ट होने के बाद इसको अलग से निकाल लें। अभी उसी कुकर में हम पनीर को भी भुनेंगे। तो पनीर को भी इसी तरह से रोस्ट कर लेंगे। अभी हल्का रोस्ट हो गया है और इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। अभी इसी में मैं एक चम्मच जीरा डालूंगी और इसमें मैं कुछ खड़ा मसाला डालूंगी, जैसे कि लाल मिर्च, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी और स्टार एनाइस, जो अनासी की फूल होता है उसको हम डालेंगे। तो इसमें मैंने हर एक टिप्स बताया है आपको, बताया है आपको और एक एक टिप्स अगर आप फॉलो करेंगे और स्टेप बाय स्टेप मेथड में आप बनाएंगे तो आपकी पुलाव भी इसी तरह से बहुत अच्छी और खिली खिली बनेगी। प्याज को थोड़ा सा सुनहरा होने के बाद इसमें हम कटी हुई सब्जियां डालेंगे, जैसे कि गाजर, फूलगोभी और आलू। और इसमें मैं हाफ कप के करीब मटर डाल रही हूँ। आपके पसंद के मुताबिक इसमें सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे कि इसमें आप एक्स्ट्रा बीन और, अ, जो स्वीट कॉर्न का दाना होता है उससे भी आप इसमें डाल सकते हैं। थोड़ी देर के लिए इसे पकने के लिए छोड़ेंगे मीडियम आंच पर। थोड़ा सा इस तरह से सौटे कर लें, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं इसमें एक चम्मच के करीब कुटी हुई अदरक लहसुन का पेस्ट डालूंगी। आप चाहें तो फाइन पेस्ट जो मिलता है उसे भी डाल सकते हैं। इसमें आधा कप जितना पुदीना का पत्ता कटी हुई इसमें मैं डालूंगी। अगर आपको धनिया पत्ता पसंद है तो इसमें धनिया पत्ता आधा कप मिला सकते हैं।
अभी इसमें मैं दो बोल के करीब पानी डालूँगी। जिस बोल में मैंने चावल भिगोने के लिए रखी थी, उसी बोल का इस्तेमाल पानी भी डालने के लिए इस्तेमाल करें। पानी का मेजरमेंट आपको जितना आप चावल ले रहे हैं उससे दोगुना ही आपको पानी लेना है। उससे बिल्कुल भी कम ना डालें और इससे थोड़ा सा भी ज़्यादा ना डालें। अभी हमारा जो भिगोया हुआ चावल था इसको मैं डाल दूँगी। इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा जो भुना हुआ पनीर और काजू है इनको भी डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से सभी चीज़ डालने के बाद मैं लास्ट में एक चम्मच बिरयानी मसाला डालूँगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास बिरयानी मसाला है तो डाल सकते हैं, वरना मार्केट में ये आसानी से मिल जाएगा। अगर मार्केट में नहीं भी मिल रहा है तो इसको स्किप कर दें। इसमें आपके स्वादानुसार नमक डालें और एक चम्मच के करीब नींबू का रस डालें। अभी इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है और मीडियम, हाई मीडियम फ्लेम पे इसको एक से दो सीटी आने तक पकाना है। तो इस टाइम जो है पकाने का टाइम हमारा जो गैस का फ्लेम है इसको हाई रख देंगे और लगभग एक से दो सीटी आने तक ही पकाना है, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। उसके बाद आपको सिम फ्लेम में पाँच मिनट तक रख देना है। अभी ऐसे एकदम सिम कर दीजिए और इसको पाँच मिनट तक ऐसे रखा रहने दीजिए। अभी पाँच मिनट के बाद आप तुरंत ओपन ना करें, पाँच मिनट के बाद भी आप इसको रखा रहने दीजिए फिर से पाँच मिनट तक। और हम अभी लास्ट में थोड़ा सा स्टीम निकाल करके इसको खोल सकते हैं। तो देखिए एकदम खिला खिला बना है हमारा वेजिटेबल पुलाव और एक भी जो चावल है एक भी टूटा नहीं है, एकदम बहुत अच्छा दिख रहा है। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से वेजिटेबल पुलाव घर पर कुकर में बना पाएंगे। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें और आप आपका पुलाव कैसा बना है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। Thank you.